नमस्कार दोस्तों, और केक्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों हमारी वीडियोज के फिरी अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद इस पाइल आइकन को प्रेस करके लोटी वीडियोज को आप कर दीजिये जिससे कि आप हमारी वीडियोज को सबसे पहले देख पाएं तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जियो की तरफ से 31 मार्च को ये एनॉंस्मेंट हुआ था कि जियो ने फिर से एक नया समर सप्राइज आफर लांच कर दिया है जिसमें कि हमें बताया गया था कि हमें 15 अपरेल से पहले जियो प्राइम में मरसिप लेने के बाद 303 रुपीज का रिचार्ज कराना होगा जिससे कि हमें 16 अप्रैल से 30 जून तक यानि summer surprise offer period के अंदर सेम 1 GB per day के हिसाब से data मिलेगा और उसके बाद हमें जुलाई मन्त में हमें हमारे 303 रुपीज के plan के हिसाब से 1 GB per day के हिसाब से data मिलेगा लेकिन दोस्तों साइद ही आप लोगों को पता होगा कि जीओ ने 303 रुपीज के प्लान के अलाबा 499 रुपीज वाले प्लान को भी समर सप्राइज आफर के साथ जोड़ दिया है जिसके अंदर आपको जुलाई मन्त में डेली 2GB पर दे के हिसाप से डेटा तो मिलेगा ही साथ ही आपको समर सप्राइज आफर पर पिरियेट के अंदर भी 1GB पर दे की जगए 2GB पर दे के हिसाप से डेटा मिलेगा यानि कि आपको सिर्फ 196 रुपीज extra देने पर आपको पूरा 104 GB extra data मिल जाएगा तो अगर अभी तक आपने Prime Membership लेने के बाद कोई भी recharge नहीं कराया है और आपको ऐसा लगता है कि 10 GB per day के हिसाब से data आपके लिए कम है तो आप 15 April से पहले 499 रुपीज का प्लान ले लीजिए दोस्तों पिछली वीडियो मैंने आप लोगों को बताया था कि जो लोग 31 मार्ट से पहले 149 रुपीज का प्लान ले चुके हैं वो Free Summer Surprise आपको किस तरह से ले सकते हैं तो दोस्तों अगर आपने हमारा वीडियो अभी तक नहीं दिखा है तो आप उपर पाप अपर क्लिक करके हमारा वीडियो देख सकते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को जरूर लाइक करिए लाइक बटन आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा और अगर अभी तक आपने हमारे RKX चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है झाल अगर नहीं कि लाएगा